तो गाइज Martial Master के लेटेस्ट एपिसोड में आप सबका स्वागत है। कुछ टाइम के बाद में स्पीड सोर्स ओवरिंग अपलोड होगा और गाइज इनका यहाँ पे नोटिफिकेशन नहीं आएगा, जिसकी वजह से कुछ टाइम के बाद में चैनल में चेक कर लेना, आधे एक घंटे के अंदर I think speed source overing भी अपलोड हो ही जाएगा। और गाइज आप लोगों में से जो जो यहाँ पे martial master ten thousand world against the sky supreme speed source soaring के नोवेल को देखना पसंद करते हो जाके एन Explainer को सब्सक्राइब कर देना, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन और comment बॉक्स में मिल जाएगा। और वहाँ पे हम इन सीरीज से रिलेटेड नोवेल वीडियो डालते रहेंगे। तो एपिसोड के स्टार्टिंग में हम चेंसी को देखते हैं, जिसके ऊपर वहाँ पे फेंगली आने लगता है और वो अपने हाथ का यूज करते हुए उसके नकाब को हटाने की कोशिश करता है। बट हम देखते हैं चेंसी वहाँ पे जैसे तैसे करके फेंगली के हाथ से बच गई थी। और हम देखते जिसको देख के वहाँ पे चेंसी को भी गुस्सा आ गया था और वो अपने स्वॉर्ड का यूज करते हुए बहुत ज्यादा पावरफुल अटैक वहाँ पे फेंगली के ऊपर करती है। बट हम देखते वहाँ पे फेंगली को तो कुछ नहीं होता, वो बहुत ही आसानी से उसके अटैक से बच रहा था। इतना ही नहीं, हम वहाँ पे देखते हैं कि फेंगली चेंसी के अटैक को एक हाथ से रोकता है, क्योंकि उसके पास में डिवाइन बॉडी था, क्योंकि यहाँ पे थंडर डिवाइन बॉडी होता है, जिसकी वजह से चेंसी के अटैक का उसके ऊपर कोई असर नहीं हो रहा होता। अब वहाँ पे चेंसी को ऐसे अटैक करता हुआ देख के दो चित्र वहाँ पे फेंगली कहने लगता है, क्या तुम मुझे यहाँ पे टेस्ट करना चाहती हो कि मैं यहाँ पे कितना पावरफुल हूँ या क्या नहीं? क्यों ना तुम मेरी हो जाओ, मेरे साथ में रहोगी तो खुश रहोगी। इतना कहते हुए हम देखते वहाँ पे फेंगली उसके नजदीक चला गया था उसके नकाब को हटाने के लिए। बट चेंसी वहाँ पे फेंगली के हाथों से इधर उधर भाग के बच रहा था। और हम देखते हैं वहाँ पे फेंगली कहने लगता है, एक बार मैंने तुम्हारा यहाँ पे ट्रू फेस देख लिया तो उसके बाद में तुम मेरी हो जाओगी। इतना कहते हुए हम देखते वहाँ पे फेंगली उसके ऊपर अपने थंडर प्रेशर का यूज करने लगता है, जिसकी वजह से चेंसी इधर उधर हिल नहीं पा रही थी और वो वहाँ पे कहीं पे भी जा नहीं पा रही थी। वहीं पे हम चांसाओ को देखते हैं जो वहाँ पे एक्शन लेने ही वाला था, बट यहाँ पे फेंगली के हाथ चेंसी के ऊपर पड़ते उससे पहले ही वहाँ पे फैंटम डीमन सेट की वो कमांडर आ गई थी, मतलब कि यहाँ पे चेंसी की आंट आ गई थी और वो अपने प्रेशर से फेंगली को पीछे कर देती है और वो कहने लगते हैं, मैंने सोचा नहीं था यहाँ पे युआन युआन एम्पायर का एक यंग मास्टर ऐसे बिहेव करेगा और किसी लेडी को यहाँ पे फोर्सफुली अपना बनाने की कोशिश करेगा। अब हम देखते हैं उसकी बातें सुन के दूसरी तरफ वहाँ पे फेंगली को तो कोई फर्क नहीं पड़ता और वो वहाँ पे उस लेडी की तरफ देख रहा था। तभी हम देखते हैं वहाँ पे डिवाइन बॉडी मतलब कि गोल्डन बॉडी वाला एक एम्परर लेवल का बंदा जो कि यहाँ पे स्वान युआन एम्पायर से ही था, वो यहाँ पे आगे आते हुए अपने एनर्जी को रिलीज करने लगता है, जिसका ऑरा यहाँ पे बहुत ज्यादा था। और हम देखते हैं जिसको देख के वहाँ पे लोग बातें करने लगते हैं, ये यहाँ पे स्वान युआन एम्पायर का एक गार्डियन है जो कि यहाँ पे एम्पायर रिलम पे है। दूसरी तरफ हम देखते हैं जिसको देख के वहाँ पे फैंटम डीमन सेट की वो कमांडर कहने लगते हैं, वो तो यहाँ पे ब्रदर गेवी है। और हम देखते हैं वहाँ पे वो बंदा बहुत ज्यादा गुस्सा हो रहा था, जिसको देख के दूसरी तरफ वहाँ पे फैंटम डीमन सेट की वो कमांडर अपने बहुत ज्यादा क्लोन को बनाती है और अपने एनर्जी को रिलीज करते हुए उस बंदे के ऊपर अटैक कर देती है। बट हम देखते हैं वो गोल्डन बॉडी वाला बंदा बहुत ही आसानी से फैंटम डीमन सेट की उस कमांडर का हर एक अटैक ब्लॉक कर रहा था और उन्हें डिस्ट्रॉय कर रहा था। और हम देखते वो वहाँ पे उसके सारे क्लोन्स को बहुत ही आसानी से डिस्ट्रॉय कर देता है। तभी हम देखते वहाँ पे फैंटम डीमन सेट की वो कमांडर मतलब कि यहाँ पे चेंसी की आंट उसके सामने वापस आ गई थी और वो हंसते हुए कहने लगती है, वो तो तुम्हारी पावर इतनी है। दूसरी तरफ हम देखते हैं वहाँ पे एल्डर गी जो कि यहाँ पे स्वान युआन एम्पायर से बिलोंग करता है। तो गाइस इसको हम घी नहीं बोलेंगे, इसको हम गोल्डन बॉडी वाला बंदा ही बोलेंगे। तो हम देखते वो वहाँ पे कहने लगता है, मैंने सोचा नहीं था एक विच जो कि यहाँ पे फैंटम डीमन सेट से वो इतनी ज्यादा पावरफुल हो जाएगी। तो फिर ठीक है, तुम्हें यहाँ पे दिखाने का वक्त आ गया। इतना कहते हुए हम देखते वो बंदा अपने पूरे पावर का यूज करने लगता है, जिसको देख के सब लोग वहाँ पे शौक हो रहे थे। बट यहाँ पे चांसो को फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि यहाँ पे चांसो को पता था कि आखिरकार अब क्या होने वाला है। तो गाइस अगर आपने नोवेल वीडियो नहीं देखा तो मैं फिर से बोल रहा हूँ, जाके देख लेना, क्योंकि अपकमिंग एपिसोड हम वहाँ पे डालते रहते हैं। अब हम देखते हैं वो गोल्डन बॉडी वाला बंदा फैंटम डीमन सेट के उस कमांडर के ऊपर अटैक करने के लिए रेडी हो गया था, बट वहाँ पर फेंगली उसे रोक देता है। और हम देखते हैं वो कहने लगता है ये तो इतना अच्छा अपॉर्चुनिटी है ना फैंटम डीमन सेट के लिए, तो फिर आखिरकार तुम यहाँ पे बीच में हड्डी बनने का काम क्यों कर रही हो। अब उसकी बातें सुन के दूसरी तरफ वहाँ पे फैंटम डीमन सेट की वो लेडी फेंगली के नजदीक आते हुए कहने लगते हैं, वैसे ये तो यहाँ पे बस फ्यूचर में ही पॉसिबल है, पता नहीं अभी भी यहाँ पे स्वान युआन एम्पायर का राजगद्दी मतलब कि स्वान युआन एम्पायर का एम्परर का पोजीशन यहाँ पे तुम्हें मिलेगा, मतलब कि इस यंग मास्टर को मिलेगा या नहीं मिलेगा पता नहीं, फ्यूचर में क्या होगा। और प्रेजेंट की बात तो तुम छोड़ ही दो। हम देखते वो लेडी वहाँ पे हंसते हुए पीछे चली गई थी, जिसको देख के दूसरी तरफ वहाँ पे पिंगली को गुस्सा तो आ रहा था। और हम देखते उसको गुस्सा होता हुआ देख के दूसरी तरफ वहाँ पे चेंसी बहुत ज्यादा घबरा गई थी और वो अपने आंट के हाथ को पकड़ लेती है। तभी हम देखते हैं दूसरी तरफ वहाँ पे पिंगली गुस्से में कहने लगता है अगर ऐसा है तो इसको मैं आज ही लेकर रहूंगा। इतना कहते हुए वो अपने एनर्जी को रिलीज करने लगता है। अब हम देखते हैं जिसको देख के दूसरे लोग वहाँ पे घबरा गए थे, बट वहाँ पे हमारा चांस जो कि बीच में टांग अड़ाने की इसकी तो आदत है, वो कहने लगता है मैंने सोचा नहीं था स्वान युआन एम्पायर जो कि इतना ज्यादा इज्जतदार एम्पायर है उसका यहाँ पे यंग मास्टर ऐसा ठरकी निकलेगा। अब इसकी बातें सुन के दूसरी तरफ वहाँ पे पिंगली को गुस्सा आने लगता है, वो कहने लगता है कौन है। तभी हम देखते हैं वहाँ पे चांसो आगे की तरफ बढ़ने लगता है, जिसको देख के वहाँ पे चेंसी भी खुश हो गई थी। दूसरी तरफ वहाँ पे एल्डर ताओ कहने लगते हैं पागल ये तुम क्या बोल रहे हो, माफी मांगो। अब हम देखते हैं वहाँ पे चेंसो कुछ नहीं बोलता, जिसको देख के एल्डर ताओ कहने लगते हैं यंग मास्टर मुझे माफ कर देना। ये लोग यहाँ पे ध्यान पवेलियन के न्यू डिसाइपल है जो कि फाइव प्रिजन से आए हैं, तो इनको यहाँ का रूल कुछ भी नहीं पता। हम देखते हैं वहाँ पे चांसो कहने लगते हैं वो तो मुझे माफ कर देना, मैं तो गलत था, शुरू से सब कुछ मैं यहाँ पे देख रहा हूँ। यहाँ पे जब इस लेडी को तुम्हारे साथ में जाना ही नहीं, तुम्हें पसंद नहीं करती, तो इतना ज्यादा तुम फोर्स आखिरकार क्यों कर रहे हो? क्या यहाँ पे स्वान युआन एम्पायर में कोई भी लड़की नहीं? और तुम्हें यहाँ पे तो शर्म आनी चाहिए, यहाँ पे स्वान युआन एम्पायर के प्रिंस होकर तुम ऐसे उटपटांग हरकतें कर रहे हो जिसकी वजह से तुम्हारे एम्पायर का रेपुटेशन डाउन हो जाए। अब उसकी बातें सुन के दो चित्र वहाँ पे फेंगली को बहुत ज्यादा गुस्सा आने लगता है और और हम देखते हैं वहाँ पे दूसरी तरफ वो गोल्डन बॉडी वाला बंदा गुस्से में कहने लगता है तुम्हारी हिम्मत कैसी, तुमने यहाँ पे यंग मास्टर के बारे में ये सब कुछ बोला। इतना कहते हुए हम देखते हैं वो गुस्से में अपने पाव को रिलीज करते हुए चैनसाओ की तरफ अटैक करने के लिए बढ़ता है। अब हम देखते हैं वो अटैक वहाँ पे चैनसाओ को लग पाता, उससे पहले एल्डर ताओ आके उसके अटैक को रोक देता है। अब हम देखते हैं वहाँ पे चैनसाओ कहने लगता है यहाँ पे इस फॉरबिडन प्लेस को डिस्ट्रॉय करना बंद करो, तुम्हारी फाइट की वजह से पूरा यहाँ पे फॉरबिडन प्लेस हिल रहा था और ऐसा ही रहा तो ये एंट्रेंस की जगह पूरे तरीके से डिस्ट्रॉय हो जाएगा। अब हम देखते हैं चैनसाओ की बातें सुन के वो गोल्डन बॉडी वाला बंदा इधर उधर देखने लगता है और वो कहने लगता है तुम यहाँ पे झूठ बोल रहे हो पिटाई खाने से बचने के लिए। इतना कहते हुए हम देखते हैं वो गुस्से में अपने पाँव को रिलीज करते हुए चैनसाओ की तरफ अटैक करने के लिए बढ़ जाता है। तो एपिसोड खत्म, इसके बाद में क्या होगा उसका मैंने ऑलरेडी यहाँ पे नोवेल एक्सप्लेन कर रखा है, शायद से मैंने कल अपलोड किया था, मतलब कि एक दो एपिसोड लंबा ही होगा गाइस, क्योंकि यहाँ पे रियल एपिसोड थोड़ा सा शॉर्ट होता है बट यहाँ पे नोवेल में डिटेल में होता है, इसकी वजह से यहाँ पे कल के एपिसोड या उससे पहले के एपिसोड में मैंने एक्सप्लेन कर रखा है। अगर आप इंटरेस्टेड हो तो comment बॉक्स या तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, आप लोग जाके देख सकते हो हमारे Second channel पे। तो thank you for watching. कुछ टाइम के बाद में स्पीड सोर्स ओवरिंग आएगा तो उसके लिए वेट कर देना, चैनल पे नहीं हो तो सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन ऑल पे सेट करना और आप सब लोग खुश रहो और अपने फैमिली को खुश रखो। Bye bye.